दोस्तों थाराइट का बढ़ना या घटना एक मेटा बोलीम का रोग है इसमें अनेक तरह की बीमारियां इसके साथ में एक्टिवेट हो जाती है जब ज्यादा एक्टिव थाराइट हो जाता है तो उसको हाइपर बोलते हैं और जब कम एक्टिव रहता है तो उसको हाइपो तो हमें इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है और इसको बैलेंस करने के लिए पांच ऐसे आसन बताने जा रहा हूं जो कि आप प्रती दिन करेंगे तो आपको थाराइट प्राब्लिम से मुक्ति मिल सकते हैं दोस्तों थाराइट का बढ़ना या घटना एक मेटा बोलीम का रोग है इसमें अनेक तरह की बीमारियां इसके साथ में एक्टिवेट हो जाती हैं चया पचया पेट खराब होना शरीव में मुठापा बढ़ जाना अंडर डाइजेशन होना बहुत तरह कि और दूसरे हर्मोन्स का इंडुक्राइंड ग्लैंड का भी गरबड़ी इसमें हो जाता है तो हमें इसको ठीक करना बहुत ज़रूरी है तो इसमें दो तरह के मुक् उसके विशाक्तता बताते हैं जदे विशुधी जट्र Complete यह जिसे धाराइटि बोलते हैं यहां पर जिजदी इसमें विशाक्त हो गया है यह विशाकता लो गई है इसमें तो इसको हम ठाइराइट का प्रॉब्लम बताते हैं और इसका मेलेंस करने के लिए यह सूंदर उस हों है तो आज मैं आपको पांच ऐसान बताने जा रहा हूं जो कि आप प्रती दिन करेंगे निच्च समय तक बताय हुए समय तक तो आपको थाइड प्रावल्म से मुट्टी मिल सकती है तो सबसे पहला आपको मैं करकी दिखा जाता हूं मीosure में परेफन है सिंग और तांट आता आइस से जानेता भाइधासन सब्सक्राइट की लिखनी साथ ने तरफ में जर्क्राइब महीं परेजाने जाते हैं और तो जानते हैं सब्सक्री stylisam आ हैं हां है इसको ऐखार में वैस कम कम से बारे बार एक बार में कर से सुबह कर दि अधारज़ बार खैँ थूद जो डीक्राओ को ठीज में दूसरा अंसंडक बाहिए अुश्ट अघ्थाल अस्मिंड क क्या गुच्टा को पीछे लिए पीछे लिए इस था से आ है कि और इस तुछ आपको एक बार में कम से कम ट्री टाइंस में तक रहें जए तीसरा है को तो थोड़ा दिफक्रट लएगा नए लोगों के लिए बाद में चलके यह काफी महत्तोपूर्ण है बाद में काफी करने पाई एक सब लोग ऐसे आप ऐसे उठा लेते हैं सब थुटी छापिस लगा हुआ इस पोजिशन में दो मिनट तरुखे हैं और जदी हो सके तो आप एक और हलासन कर लें हलासन करने की तरीका आप इसे तरह से आए पीछे में लेके जाएं कि इस पोजिशन में एक मिनिट तक रहें कि यह दोनों करने के बाद आप अब मस्यासित करें कि सर को पर इठा इस तरह से है कि मत्सयासन जीटना देर सर्वांग आसन और हलासन करते हैं उसके आんधहा देर तक में प्जशासन करें यह आपके पांच आसन यह पांच आशन आपके लिए बहुत ही महत्योपूर्ण है और बहुत đãुढ़कारी है दोस्तों यह थे दु करें बहुत दोध धन्वा जाहें